और हम
सर, आपको ये बताइए कि लास्ट टाइम आपसे कब उनकी बात हुई थी,
आज पौने सात बजे सुबह हुई थी।
क्या बोला था उन्होंने,
बस यही, मैं कॉर्डन में हूँ, मैं बाद में बात करूँगा शाम को आपसे, इतनी बात हुई बस, सिर्फ थर्टी थर्टी थ्री सेकंड की।
इतने से बात हुई और वो उसके बाद आपको कब पता चला?
उसके बाद ढाई तीन बजे तीन बजे के बाद मेरे पास फ़ोन आया भी वो इंजर्ड हो गए। तभी हमने कोशिश की, एयरपोर्ट पे भी गए, लेकिन हमारी सुबह की फ़्लाइट है, हम देखते हैं जैसे भी अगर वहाँ पहुँच पाए या उनको जैसे भी मिलिट्री वालों से बात होगी वहाँ पे।
उनकी पत्नी को मालूम है इसके बारे में?
मालूम नहीं है, हमने पार्शली उनको बताया भी इंजर्ड हो गए, और जैसे ही कोशिश है हमारी भी रात निकले कम से कम सुबह हो।
थोड़ा सा कर्नल साहब के बारे में बता दीजिए, आप जानते थे कैसा उनका जज्बा था देश सेवा के प्रति?
बहुत ही बहुत ही अच्छे इंसान थे वो, बहुत ही मतलब मैं उनके पास जाता रहता था और पिछले साल उनको अपने कार्यों की वजह से सेना मेडल भी मिला और उनको मेरी तरफ से सलाम। और आज के दिन कुछ प्लीज़ thank you.
बिल्कुल देखिए, पानीपत जिले के रहने वाले गांव बिंजोल के ashish dhonchak ने भी शहादत दी है और ashish dhonchak के परिवार के लोगों को जैसे ही इस बात का पता चला तो आसपास जो है वो माहौल गमगीन था और शोक की लहर वो दौड़ गई। और इस वक्त हम उसके पानीपत के सेक्टर सात के मकान के बाहर मौजूद हैं। यहाँ पर उनका परिवार किराए के मकान पर रहता था। उनके परिवार में उनके माता है, उनके पिता हैं, तीन बहनों के वो इकलौते भाई थे और एक उनकी ढाई साल की बेटी है और उनकी पत्नी जो है वो गृहिणी है। उनके पिता भी एन एफ एल से रिटायरमेंट है और कुछ दिन पहले ही जो है आशीष पानीपत छुट्टी पर आए थे। तो परिवार से जब उनकी बात हुई तो पानीपत में ही परिवार सेक्टर सात में नया मकान बना रहा है, जहां पर वो शिफ्ट होने के बाद कह रहे थे, परिवार को वो बोल कर गए थे कि जब मैं अगली बार छुट्टी पे आऊँगा तो नए मकान में हम लोग जो है वो शिफ्ट हो जाएंगे, एक भव्य आयोजन जो है वो घर पर किया जाएगा। लेकिन किसी को क्या पता था कि परिवार में खुशी आने से पहले ही इस प्रकार की शहादत जो है वो आशीष की हो जाएगी और परिवार में जो है शोक की लहर दौड़ जाएगी। जैसे ही आसपास के लोगों को, जिले वासियों को, उनके गांव के लोगों को इस बात का पता चल रहा है तो सभी उसके मकान की ओर आ रहे हैं और दोपहर बाद जो है आज उनका पार्थिव शरीर यहाँ पानीपत में लाया जाएगा सेक्टर सात के मकान पर। उसके बाद उसके उनके शव को गांव में लेकर जाया जाएगा, पैतृक गांव पर ले, ले जाकर उनका राजकीय सम्मान के साथ जो है वो अंतिम संस्कार किया जाएगा, अंतिम विदाई उन्हें दी जाएगी।